लाइफ में किसी भी चीज की कोई ग्यारिंटी नहीं होती और जब बात हो रिश्टों की तो इस नाजुक डोग में कभी कबार दरार आ जाती है जोडियां तो उपरवाला बनाता है लेकिन उनके साथ निभाना हमारे हाथ में होता है आई दिन हम डिवर्स किस्तों के बारे में सुनते रहते हैं जो आपको इमोशनली हिला कर रखते थे लेकिन साथी फिनांशिली भी आपके लिए ये काफी स्ट्रेस्फुल होते हैं और यहां नाम आता है प्रिनप्च्रिल एग्रिमेंट्स का जी हां जिने शादी से पहले बनाया जाता है क्या होते हैं प्रिनप्च्रिल कॉंट्राक्ट्स और क्यों इन्हें बनाना चाहिए इन्ही सब पर हम दिस्तार से आज बात करेंगे हमारी खास पेशकर्ष प्यार में लुटना जाना में नमस्कार मैं हूँ कविता थप्लियाल और इस खास चरचा में आज मेरे साथ शामिल हो रहे हैं सीनियर लॉयर सुझाय कांतावाला और रूंटा सेक्यॉरिटीज के हर्च वर्थ हैं रूंटा चलिए तो यहाँ पर शुरुआत करते हैं चरचा की और आपका स्वागत है सुझाय पहला सवाल तो मैं आपसे साफतोर से यही पूछना चाहूंगी कि प्रिनप्शियल कॉंट्राक्ट्स अगर मैं इस के चलन की बात करूं ट्रेंड की बात करूं तो यह बहुत ही वेस्ट इन्फ्लूविंस कॉंसेप्ट है जो कि आजकल भारत में भी अपनाया जा रहा है क्या होते हैं प्रिनप्शियल कॉंट्राक्ट्स और शादी से पहले इन्हें बनाने के पीछे क्या उचते हैं देखें यह वेस्टन कॉंसेप्ट है क्योंकि अमेरिका जैसे कंट्री में आउट आफ एवरी हंड्रेड मैरेजिस पचास का डिवर्स होता है यह रेशियो है डिवर्स का अमेरिका में अपने कंट्री में अनफॉर्चुनेटली हर हजार मैरेज में 20 आजकल रेकॉर्ड हो तो यह एक डिवर्स की प्रसादों चले आ रही है उसके लिए बहुत ही महत्वपून है कि प्रीनप्चुल अग्रीमेंट का यह मतलब है कि शादी के पहले मिया विवी एक अग्रीमेंट करें जो दोनों के वकिल साइन करते हैं as a witness और उनके additional family members उसकी witness हो सकते हैं और प्री प्रीनप्चुल अग्रीमेंट बोलो contract एक बनाते हैं क्योंकि Indian contract act में हर agreement contract होता है तो वो by consent no coercion उनके ओपर कोई force नहीं होता और तब ओ जाके यह प्रीनप्चुल अग्रीमेंट sign कर सकते हैं प्रीनप्चुल अग्रीमेंट जो होता है उसमें उनकी assets उनकी liabilities अगर उनका divorce हुआ तो किस हिसाब से इसका division होगा अगर बच्चे हैं अगर उनके दूसरे assets है और आजकल तो अपके pets भी है कुता बिली अगर है तो उसका भी division कैसे होगा अगर divorce होता है वो भी प्रीनप्चुल अग्रीमेंट में उसका वरणन होता है तो प्रीनप्चुल अग्रीमेंट आपका intention थाबित करता है husband and wife का कि अगर future में आगे जाकर हमारा divorce होता है तो भाई तुमारा इतना होगा और मेरा इतना होगा ताके divorce proceeding जब हो तब court को उसकी assistance मिलेगी court को ये पता च अग्रीमेंट जो है ये ऑल्टर नहीं हो सकता दो हमारे contract act में इसका कोई recognition नहीं है इसको आप validly enforce नहीं कर सकते मसलन जैसे मैं आपसे deal करता हूँ एक flat खरीदने का और flat card deal हुआ नहीं तो वो contract legally enforceable है वैसे ही ये प्रीनप्चुल अग्रीमेंट जो है वो legally enforceable नहीं है लेकिन इसको मानता फिर भी मिली हुई है आप कह रहे हैं कि ये impossible नहीं है तो क्या अगर इसको चालेंज किया जा सकता है इसकी मानता है इस तरह क्या कानून में इसको चैलेंज नहीं किया जा सकता क्योंकि ये free consent के इसाब से ये दो व्यक्ति contract बनाते है इसलिए आप चैलेंज नहीं कर सकते कि ये मेरे पर कोई influence लेकिन अगर ये court में जाता है जैसे divorce petition होती है मिया अपनी बीवी पर divorce petition फाइल करता है तो तब वो contract की copy वो petition में लगा सकता है और court को ये court के सामने ये साबित कर सकता है कि भाई देखो contract करने के time मेरी value 5 करोड थी आज 25 करोड का में हो गया लेकिन इनको तो सिर्फ 2 करोड रुप्या ही मिलेगा जो pre-numtual agreement में मैंने उसका वर्नन किया था इससे जादा हो माग नहीं सकती क्योंकि maintenance of wife under Hindu marriage law wife को maintain करना है equal status देना है divorce के बाद भी तो क्या वो कोड को माने होगा जो भी चीज़े contract में जो भी चीज़े contract में शामिल की जाएंगी सुझे और अगर divorce हो जाता है तो क्या pre-numtual contract में जो भी चीज़े mention है शामिल है उनको court मानेगा यह court को मानना ही पड़ेगा क्योंकि यह दोनों ने यह contract किया था और यह contract के बाद ही शादी हुई थी और उसमें clear भी कहा गया था कि अगर हमारा divorce होता है तो इस तरह से यह division होगा asset का तो court को consider करना ही पड़ेगा दूसरा view नहीं ले सकती इसमें बिल्कूर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और legal aspect पर तो हम और भी बात करेंगे हैं लेकिन हर्ष वर्थन रूंटा हमारे साथ जोट चुके हैं स्वागत आपका हर्ष मुझे यह समझाएगे अगर मैं इसको financial planning angle से समझना चाहूँ जैसा कि यहाँ पर सुझाय ने बताया कि आपके जितनी भी assets हैं जितनी भी आपके पास financially जो भी आपकी strength है आप mutually decide करके प्रिनप्शल contract बना सकते हैं ताकि अगर in case of divorce अगर होता है तो आपको यह clarity हो कि कौन सा asset किसके पास कितना जाएगा कितना जरूरी है अगर आप शादी कर रहे हैं तो अपनी financial planning करना वेल कविता अगर हम बात कर रहे हैं financial planning angle की और एक contract की बीच में हम बात कर रहे हैं तो इसी जरूरी है कि एक financial security अगर आप एक unknown relationship में unknown person के साथ आप शादी करने वाले हैं और आपको future मालूम नहीं कैसा होने वाला है तो शायद इसमें एक जगा बनती है कि आप अपने आपको एक security ले एक agreement में specify कर लें कि assets कैसे divide होंगे और किस तरखे के maintenance मिलते हैं अगर हम एक from the husband point of view देखें और earning member के point of view से देखें तो वहां पे भी liability freeze हो जाती है अगर हम दोनु तरफ से benefits देख रहे हैं एक from the bright side कि what is going to be my security और एक husband के side से यह होगा कि आपकी liability freeze हो जाती है आपको मालूम है कि आप इससे ज्यादा आपको liability बनती नहीं है और जैसे हमने सुजय को भी सुना कि courts जो है वो इस agreement को माणने देती है और इसके basis पे आपकी liability भी आप अपने आपको जो आपर side है वो भी freeze कर सकते हैं सुजय अगर मैं आपसे एक draft prenuptal contract का समझना चाहूं तो आपने कहा कि mutually couple decide कर सकता है क्या क्या वो एह मुद्दे होते हैं जहां पर couple की सहमती बहुत जरूरी होती है या वो चीजे होती है जो आपको contract में जरूर शामिल करनी चाहिए पहले तो दोनों का particulars boy और girl का particulars आजकल तो same sex भी हो सकता है तो इसलिए boy और girl मैं boy और girl के हिस्ता से चल रहा हूं boy और girl के particulars फिर उनके exactly assets कितने हैं देखे आजकल joint family में भी कही किसी का हिस्ता हो सकता है तो joint family business में कितना उसका percentage है कितना share है वो सब clearly mention होना चाहिए इसमें छुपाने से कोई मतलब नहीं है जूट बोलने से कोई मतलब नहीं है प्री नप्चल कॉंट्रेक का एक ये फाइदा है कि मिया बीवी को एक दूसरे का net worth जो है उनका actual worth वो पता चल जाता है जरूर और वो describe होना चाहिए कि भई मेरा इतना asset है मेरा इतना net worth है और दोनों के इसमें उसके बाद decide करना चाहिए कि अगर divorce होता है भले आज में 5 करोड रुपय का worth है मेरा लेकिन उसके बाद में 25 करोड का हो गया फिर भी आपको तो इतना है मिलेगा और इसमें ऐसा ही division होगा उसका clearly ठंडे दिमाज से वकीलों के साथ इसके registration होती नहीं है registration act के अंदर लेकिन witness इसका होना जरूरी है जो दो वकील involved है दोनों साइट से उनकी भी signature होनी जरूरी है इसलिए हमारे country में सिर्फ एक एग्दम higher socio-economic जो लेवल है जो बहुत rich लोग है वही ये सब चीज करते है नॉर्मल इंडियन पब्लिक ये प्री क्रिण परनी की क्या जरूरत है अच्छा इसमें यह वैंकल हो सकता है कि अगर प्रीन अप जादा होने लगा एंडिया में तो लोग एक बार यह सुछने लगेंगे कि अगर मैं प्रीन पर आप तो साधी करने का मतलब ही निया न कोई अजर्डिकरने वाले हो शादी के पहल अगर हम बात कर रहे हैं तो जैसे एक लेडी है जो शादी कर रही है तो उनको तो financial security चाहिए एक maintenance के assurance चाहिए कि आगे जाके relationship अगर नहीं चलता है तो बच्चों बच्चे अगर होते हैं तो उनका maintenance का cost कैसे होगा from the man side आप देखे कि अगर agreement करते हैं तो यह हो गया कि liability freeze हो जाती है कि यहां तक ही मुझे देना है ऐसा नहीं है कि बाद में मुझे harassment होगा कि और claim किया जाएगा यह एक practical aspect है लेकिन जहां हम एक you know actual Indian culture की बात करते हैं Indian culture में यह fit actually होता नहीं है कारण यह है कि जब आप एक relationship में एंटर होते हैं उस समें आप अगर एक commercial angle लाते हैं तो emotional angle रहा ही नहीं फिर फिर आप एक contract हो गया एक agreement हो गया साथ रहने का ऐसा type का agreement है यह है और हावेवर अगर marriage is meeting of two families meeting of two people और वो intention यह रहता है सब consciously fit नहीं होता अगर हम देखें कि अगर भगवान अगर इसी कोई situation आती है जिसमें couple को separate होना पड़ता है तो आप जब family courts में जाते हैं तो अगर courts का भी रवया देखें तो यह नहीं है कि तुरंत separation के लिए allow कर देते हैं वो भी time देते हैं couple को reconcile करने के लिए हमेशा कोशिश करते हैं रिकंसाइल करने की लेकिन आप एक समझी आप किसी से मिलते हैं शादी करनी है और फिर बाद में शादी करने से पहले आप बोलते हैं कि अगर हमें अलग होना पड़े तो मुझे कितने रुपे मिलेंगे तो क्या वही पर्पस आपका साथ आने का पॉइंट यह सिंपल है कि जहां हम इमोशनल एक रिलेशनिशिप है उसमें अप कमर्शल आंगल लाते हैं तब डेफिनेटली कोई ना कोई मिसमैच हमारे कल्चर में हैं यह नहीं कि अग्रीमेंट गलत होते हैं लेकिन क्योंकि हम देख रहे हैं क्योंकि सिचुवेशन आज शायद हम उसे एकसेप्ट नहीं कर रहे हैं लेकिन यह हो सकता है कि आगे जाते हुए कल्चर और जो डिफरेंसे हम वेस्टन कल्चर इंडिया में भी देख रहे हैं टॉलरंस लेवल कम हो रहा है इसलिए हम देखने की हाला की वेस्ट के मुकाबले भारत में डिफरेंस फिलहाल काफी कम है लेकिन लगातार हम इसका ट्रेंड जो है उसमें भी बढ़त तो देखी रहे हैं एक तरह से और इसलिए प्रिनप्चिल कॉंट्राक्ट आप अपने एडिशनों कमर्शिलाइस तो कॉंट्राक को अगर आप सेटल करने जाए तो क्या-क्या दिक्कते आ सकती है इस पर हम करेंगे बात विस्तार से लेकिन इस प्रेक के बात है आप देख रहे हमारी खास पेशकर्ष प्यार में लुटना जाना जहां पर हम आपको बता रहे हैं प्रिनप्चिल कॉंट्राक्ट, प्रिनप्चिल अग्रिमेंट्स के बारे में कैसे शादी से पहले ही आप इस कॉंट्राक्ट में एंटर होके अपने financial separation को काफी smoothly कर सकते हैं और मेरे साथ जुड़े होए हैं सुजय कांतावाला और साथी हर्षवाइधन रुंटा सुजय आपसे अगला सवाल अप ये होगा कि आमतोर पे क्यूंकि आप एक lawyer है I'm sure divorce cases आपने settle किये होंगे एक prenup के ना रहते हुए क्या-क्या दिक्कते आपको face करनी पड़ती है अगर मैं financially समझना चाहूँ अगर किसी का divorce हो रहा हो तो financially क्या-क्या दिक्कते यहाँ पर आ सकती है in case आपके पास prenup नहीं है और prenup अगर आप कर लेते हैं तो इन सब चीजों से आप निज़ात पास सकते हैं देखिए हर चीज के advantages और disadvantages है आजकल तो कहते हैं के marriage students के साथ ही एक बेटा prenup लेके चले जाना वो ताइप का trend आ रहा है पर सिरिस्टी प्रिनफ अगर ना हो तो custody rights for example बच्चे बच्चे एक divorce में सबसे ज़्यादा sufferer होते हैं court क्या करती है आजकल बच्चों को अपने cabinet बुलाते हैं जजिस और पुछते बेटा तुमको ममी के साथ जाना है या पापा के साथ जाना है अच्छा mother is the natural guardian जब बच्चा minor होता है तो ये सब चीजे जो है वो उसके लिए comprehensive कानून लाने के जरूरत है एक prenup तो देखिए amendment चीज है शादिया तो आपकी स्वर्ग में decide होती है लेकिन demolish इधर होती है धरती पर तो ये जो prenup है एक complete code नहीं हो सकता to solve all the problems हाँ इसमें जरूर आप prenup में decide कर सकते हो कि अगर बच्चे है तो अभी आपको पता नहीं है कि बच्चे कितने होने वाले है शादी के पहले अच्छा आपकी inheritance आपकी जो division of assets वो सब more or less आप decide कर सकते हो prenup में prenup जब नहीं होता तो matter trial पे चलती है जिसमें inheritance, custody rights, maintenance क्योंकि कानून कहता है कि husband has to maintain his wife equally तो फिर वो तो husband के assets पे decide होगा अगर prenup नहीं है तो फिर यह सब चीजे court decide करेगी और अगर prenup है तो court को एक assistance मिल जाती है कि कैसे court को आगे बढ़ना है और कैसे यह decree for divorce आगे जाके इसको solve करना है problem याने देखी यह दो दाड़ी तलवार है दोनों साइट से उसको cut कर सकते हैं इसके लिए मेरे इसाब से एक मोहिम चीडी थी कि इसका एक comprehensive litigation लाना क्योंकि हमारे country में काफी personal laws है अब for example Hindu law does not recognize marriage as a contract Muslim law recognizes marriage as a contract अच्छा गोवा में अगर आप शादी करते हो तो गोवा Portuguese law में प्रीनप है प्रीनप रेकर्ट में है प्रीनप आप legally enforce कर सकते हो तो अगर एक central law आ जाता है गिसमें यह सब चीज़ decide हो जाती है तो वो ही ठीक रहे है रिक्यास है बलकूल तो यहां पर एक समानता आ जानी चाहिए लेकिन हर शगला सवाल यह उठता है अब जैसे कि हम प्रीनप agreements के terms and conditions की बात कर रहे हैं तो जो legal angles है legal validity की बात करते हैं तो definitely एक advocate lawyer की inputs यह रहती है लेकिन जहां हम financials की बात कर रहे हैं जिसमें हम कितना adequate होना है कितना कैसे मिलना है कैसे division होना है assets के valuations क्या है तो naturally यह चीज जो है वह एक different legal angle में नहीं आती यह financial angle आती है so prenup agreements हम समझ रहे हैं कि यह court उनको recognize करती है और वो basis बनता है मान लीजी एक ऐसा arrangement हो रहा है जहां पर the girl is going to be a homemaker जो girl शादी करी है वो homemaker ही रहने वाली है husband कमाने वाले है so prenup agreement में husband पे alimony देने का और maintenance का cost आने वाला है क्या यह legal point of view से हम बोलते हैं कि पहले ही agree कर लेते हैं कि कोई liability बनेगी नहीं अगर husband wife दोनों मिलके ऐसा sign कर लेते हैं तो क्या यह valid होगा मान लीजे legal point of view से तो बोलेंगे आपने पहले अपनी liability discharge कर दी थी बोली मुझे कुछ नहीं चाहिए अगर आपने ऐसे बोलके marriage में enter किया है और वही agreement लेटर आप चेंज करना चाहते हैं बोलते हैं कि नहीं मुझे चाहिए यह legal point of view से एक point हो गया लेकिन financial angle यह होगा कि क्या ऐसे agreement में आपको enter करना चाहिए कि आप अपने हाथ बांध रहे हैं और फिर बाद में आप अपने rights बेवाफ कर रहे हैं दूसरी बात यह है कि जब हम assets की बात करते हैं तो यह evaluate करना जरूरी है कि क्या जो हम assets की बात कर रहे है वो sufficient है की नहीं है अगर आप assets जो अपना हिस्सा उसमें agree करते हैं वो आगे जाके आपको आपके जो lifestyle है या maintenance आपको मिलना चाहिए उतना sufficient नहीं बनता है तो definitely उसका meaning हो गया है तो आपको financial angle अगर आप आ रहा है तो financial planner अगर आप लेते हैं legal angle है तो legal validity के लिए एक lawyer होना ज बिल्कुल एक सवाल यहां पर जहन में यह भी आता है सुज्वेजी कि यहां पर तो हम assets की बात कर रहे हैं और आपकी almini की बात कर रहे हैं बच्चों की custody की बात कर रहे हैं लेकिन क्या इस तरह के clauses भी शामिल होते हैं जहां पर आगे चलकर अगर शादी के बाद को एक्ट प्रिनफ हुआ था उसमें Tom Cruise हर साल तीन से चार मिलियन डॉलर पेट कर रहा था उसकी wife को यह guarantee दे कर के मैं कुछ गलत नहीं करूंगा और मेरे से शादी बना के रखना इसमें ऐसे भी प्रिनफ clauses रहते हैं कि अगर wife ने cheat किया तो husband को इतना मिलेगा wife के estate में से और अगर husband ने चीट किया तो wife को X amount मिलेगा वो clauses भी रहते हैं इसमें और दूसरा adultery is a criminal offense तो अगर smartly कोई lawyer वाइसा टाइप का clause लगा देता है कि यह criminal breach of trust होगा और cheating होगा तो इसमे criminal angle भी आ सकता है आगे future में तो यह clause मैंने देखा है कि हमेशा रहता है क्योंकि adultery का clause बहुत important है क्योंकि adultery marriage को दबा कर देती है बिल्कुर लेकिन सवाल अब यह होटता है कि हमारे समाज में प्रीनप को लेकर कितनी जाग रुपता है क्या हमारा समाज इस पूरे western concept के लिए तयार है या नहीं और अग बढ़ानी चाहिए इस पर करेंगे विस्तार से बात लेकिन इस प्रेक के बात है हमेज़ा जुड़े हुए हैं सुझाय कांता वाला और हर्शवर्धन रुंग्टा चचा को आगे बढ़ाते हैं और अब सुझाय जी मुझे ये बताईए कि आपके पास जब कपल्स आते हैं अपरी नप्चुर कॉंट्राक्ट बनाने के लिए आमुमान किस तरह किस सवाल पूछे जाते हैं या उनके अंदर अप्रिहेंशन क्या होती है क्या-क्या वो कंसर्ण्स होते हैं जिसको वो आपसे जानना चाहते हैं और आप किस तरह से उसका जवाब देते हैं तीजिए आजकल मैंने देखा है कि जो कपल्स मेरे पास आते हैं दो टाइप के आते हैं कभी किसी को डेटिंग साइट पर कोई मिल गया और उसको जानता नहीं है उसके फैमिली को जानता नहीं है तो उसके माइंड में भयंकर इन सिक्यूरिटी रहती है एक दूसरे के बारे में मैंने ऐसा भी देखा है कि एक डिटेक्टिव एजन्सी लगाते है एक दूसरे के पीछे कि भई इसका पास क्या था कितने स्केलिटन थे इसके कबड में अच्छा ब्लड टेक्स भी इंसिस्ट करते है आजकल कि भई यह अच्छे प्रीनप अगरीमेंट का सोच रहे है तो इससे हमारी तो कितनी बद्नामी होगी यह तो लोग समझ में फैल जाएगा बात और लोग यही समझेंगे कि शादी के पहले ही डिवर्स की बात करें और लड़की अगर हमारे घर पे आती है तो पहले से ही डिवर्स अग सब्सक्राइब करें जो अलगी दुरिया में रहते हैं हाइली एजुकेटेड़ है बहुत ही एक्ष्लोंट है और वह बहुत ही पर्टिकुलर है अपने एसेट्स और लाइबिटी के बारे में वही प्रीनप का अभी सोच रहे हैं मतला आप सोचे 5% भी इसमें से 5% से भी कम है जो अभी परिनप का सोच रहे तो यह प्रीनप को रहती है यह परियेंशन कि आप चीज के वह था उपनी इन्वेश्ट मिंस और अपने आसेट्स बना सकती हूं absolutely in fact अगर हम I'll just take जहां सुझाय ने बात की थी कि क्या ये प्रिनप पहली बात होनी चाहिए so well अगर हम marriage की बात कर रहे हैं coming together दो इनसानों का साथ में आने की बात कर रहे हैं जिन्दगी जीने की जो dreams होते हैं वो उसकी बात कर रहे हैं तो उसमें actually commercial angles लाने ही नहीं चाहिए in the first place in fact आप क्या कर सकते हैं कि आप अपने assets खुद बना सकते हैं और उस प्रकार से आप अपना investments अपनी financials, independence की जो बात करने हैं वो आप अपने आप से create कर सकते हैं regularly भी आप जब शादी होती हैं उसमें से आप शुरू कर सकते हैं आपके जो खुद के पहले से investments होंगे उसे आप manage करके अपने नाम पे रख सकते हैं उसमें कोई offense feel नहीं करता है सिर्फ है कि जब आप इतना commercial angle use करते हैं जैसे सुजय ने भी कहा कि I will agree with him कि यह एक बहुत ही high society या socio-economics level के जो इनसान होते हैं वो शायद सो सकते हैं लेकिन उसमें भी आप देखें तो यह marriage of convenience होता है कि मतलब ऐसा नहीं है कि वो शादी कर रहे हैं कोई emotional bond की वज़़े से हो सकता कि वो शादी इसी के लिए कर रहे हैं क्योंकि दोनों high net worth individuals है business houses, industrial houses है जो साथ आ रहे हूँ I think अपना खुद का कई चीज़ टाइम के लिए छोड़ देनी चाहिए कई चीज़ आपको अगर relationship है तो definitely आप commercial angle मत लाईए वक्त पे छोड़ दीजिए देखेंगे फिर जो होगा फिर court सहीं जो आपको आपका हक ऐसे भी दिला सकती है इसको ऐसे commercial angle भी नहीं देखना चाहिए in fact एक तरह की financial freedom है आपके इस relationship में enter हो रहे हैं लेकिन आगे चोल के जैसे कि हम सब जानते हैं कि बहुत unpredictable है जिंदिगी आप पहले से कुछ भी निधायर यहाँ पर नहीं कर सकते हैं लेकि कम से कम financial freedom आपको पाने का पूरा हक है और इसी को ध्यान में रखते हैं प्रीनप contract यहाँ पर काफ़ चलन में हम देख रहे हैं बहुत बहुत शुक्रे आप दोनों का इस खास चरचा में शामिल होने के लिए और इसी के साथ मुझे भी दीज़े इजाज़त में नमस्कार